हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे। आज के वीडियो में हम बात करेंगे Tentex Royal कैप्सूल के बारे में। जैसे कि हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे Tentex Royal Capsule को हम कब यूज़ करते हैं, इसके क्या बेनिफिट होते हैं, कितनी मात्रा में हम इसको ले सकते हैं और इसके क्या-क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं, इसी के बारे में वीडियो में डिटेल में जानेंगे। Tentex royal capsule Himalaya company बनाती है और ये पूरी तरह से आयुर्वेदिक है। आप सभी लोग तो जानते ही हैं हिमालय कंपनी के बारे में, क्योंकि काफ़ी ओल्ड है और बहुत ज़्यादा फेमस है, तो हर कोई जानता है। Tentex Royal Capsule हम कब यूज़ करते हैं? जैसे कि आ, ये हम पुरुषों को देते हैं ओनली। ये सेक्स से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स होती है पेशेंट को, जैसे कि इरेक्टाइल डिसफंक्शन, इसके बाद में आ, कई लोगों को ये प्रॉब्लम्स होती है कि उनकी इच्छा तो होती है रिलेशन बनाने की, बट जो प्राइवेट पार्ट है वो अच्छे से काम नहीं कर रहा, यानी कि जैसे अच्छे से उसमें जो एकदम तनाव आना चाहिए वो नहीं आ पा रहा और बहुत जल्दी डिस्चार्ज हो जाता है। जैसे कई लोगों को तनाव तो आता है, पेनिस बराबर खड़ा होता है, पर आ, थोड़ा आ, एक दो मिनट या तीन मिनट चार मिनट के बाद डिस्चार्ज हो जाता है, यानी कि अब बहुत जल्दी डिस्चार्ज होना, शीघ्र पतन की प्रॉब्लम को भी ठीक करता है। इसके बाद में कई बार जैसे स्पर्म काउंट कम रहता है और पेशेंट को इरेक्टाइल डिसफंक्शन या फिर शीघ्र पतन की प्रॉब्लम्स है, तब भी डॉक्टर इसको रिकमेंड करते हैं कि ये दोनों काम करता है, जो सेक्स पावर है उसको बढ़ाता है और साथ ही में स्पर्म काउंट को भी बढ़ाता है। तो इसलिए भी डॉक्टर आपको इसको इनफर्टिलिटी के केस में भी रिकमेंड करते हैं ताकि हमको अच्छा रिजल्ट मिले। इसके बाद में कई लोग जैसे कि बहुत ज़्यादा टेंशन में या डिप्रेशन में जाते हैं, जैसे कि सेक्स आज इतना कॉमन हो गया कि हर कोई सेक्स सेक्स करता है, ठीक है। तो पेशेंट चाहता तो है कि मैं अच्छा परफॉर्म करूं, पर नहीं कर पाता है, तो इसके कारण वो जिसके भी साथ अपने पार्टनर के साथ में है वो शर्मिंदगी महसूस करता है, गिल्टी फील करता है कि मैं अपने पार्टनर को सेटिस्फाइज नहीं कर पा रहा हूँ। तो फिर ऐसे में क्या है, रिश्ते बिगड़ने लगते हैं और जो पेशेंट रहता है वो भी बहुत टेंशन में आता है और फिर उसको समझ में नहीं आता है कि अभी मुझे क्या करना चाहिए। और ये चीज़ एक ऐसी प्राइवेट चीज़ है कि आ, कोई भी चाहे महिला हो चाहे पुरुष हो, आ, अपने फ्रेंड से भी डिस्कस नहीं कर सकते इस चीज़ को लेकर के। तो आपको इसी कंडीशन में डॉक्टर के पास जाना चाहिए, क्योंकि सबसे उचित सलाह डॉक्टर ही आपको दे सकते, कोई भी दोस्त या अपना फ्रेंड नहीं दे सकता। हाँ, वो आपको सजेस्ट ज़रूर कर सकते हैं कि हाँ आप ऐसा करो, बट वो आपको ट्रीटमेंट नहीं दे सकता। इसके बाद में जैसे कि आपको बहुत ज़्यादा कमजोरी फील होती है, अब जैसे कि आप रिलेशन तो बराबर बना पाते हैं, अपने पार्टनर को भी सेटिस्फाइज कर पाते हैं, पर रिलेशन के बाद में आपको हाथ पैरों में दर्द होने लग जाता है, पूरी बॉडी में पेन होने लग जाता है, बहुत ज़्यादा वीकनेस लगती है। तो ये जो प्रॉब्लम्स आपको हो रही है कमजोरी की, इसको भी ये ठीक करता है और आपकी जो सेक्स लाइफ है उसको भी सुधारता है। इसकी कुछ खास बात है कि जैसे हम वियाग्रा आती है और भी बहुत सारी मेडिसिन आती है, उनको हम जैसे कोई डायबिटिक पेशेंट है जिसको शुगर की प्रॉब्लम है, जिसका बीपी बढ़ता है, उन पेशेंट को हम वियाग्रा नहीं दे सकते, पर ये Tentex Royal कैप्सूल पेशेंट को दे सकते हैं। डायबिटीज़ पेशेंट भी इसको ले सकते हैं, हाइपरटेंशन वाले भी ले सकते हैं, पर लेना कब है, डॉक्टर की सलाह के बाद में, अपनी मर्जी से नहीं लेना। ओके, अब हम बात करें कि इसके बेनिफिट क्या होते हैं, तो बेनिफिट यही होते हैं इसके कि आपके जो भी सेक्स लाइफ में जो भी प्रॉब्लम्स आ रही थी उसको ये ठीक कर देता है। ओके, इसकी मात्रा की अगर हम बात करें तो मात्रा आपकी बीमारी पे डिपेंड करता है कि भाई आपको क्या प्रॉब्लम है, कितने समय से प्रॉब्लम है, आपकी एज कितनी है, आपका वजन कितना है। फिर भी हम नॉर्मली अगर डोज के बारे में बात करें तो एक टेबलेट सुबह, एक टेबलेट शाम को लेना है दूध के साथ में, यानी कि आप पानी के साथ खा सकते हैं। इसको खाने के बाद में आप थोड़ा गुनगुना दूध पी ले तो ये टेबलेट अच्छे से काम करती है। इसको नाइट के टाइम स्पेशली कब लेना है, सोने से एक घंटे पहले आपको लेना है। और कई बार डॉक्टर आपको दो टैबलेट सुबह, दो टैबलेट शाम को भी लेने को बोल सकते हैं, तो वो हर एक पेशेंट का केस अलग-अलग होता है। अब इसके बारे में हम जानते हैं कि आप इसको कितने लंबे समय तक ले सकते हैं। तो डॉक्टर कम से कम आपको तीन महीने के लिए कंटिन्यू रिकमेंड करते हैं। तीन महीने के बाद में देखा जाता है कि आपको जो समस्या थी वो समस्या में कितना सुधार आया है, वो पूरी तरह से ठीक हुई या नहीं हुई। अगर पूरी तरह से ठीक हो गई तो फिर आपका डोज कम कर दिया जाता है। जैसे कि आप पहले दो टैबलेट ले रहे थे तो हो सकता है कि एक या दो महीने के बाद में आपका डोज कम कर दे, और अगर आपको आराम नहीं पड़ रहा तो हो सकता है कि आपके डॉक्टर आपका डोज बढ़ा भी सकते हैं। ओके, तो तीन महीने के बाद में देखा जाता है कि आपको कितना आराम मिल रहा है। अगर आराम पड़ गया आपको, जो प्रॉब्लम्स हो रही थी वो ठीक हो गई, तो डोज कम करके बंद भी कर सकते हैं। पर अचानक से कोई भी मेडिसिन आपको बंद नहीं करना है। अगर आप अचानक से रोक देंगे तो फिर आपको अच्छे रिजल्ट नहीं मिलेंगे। ओके, अब हम इसके साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो जैसे इसको खाने के बाद में थोड़ा उल्टी जैसा मन होना, या फिर चक्कर आना, सिर घूमना या जी मचलना, ऐसी अगर कोई प्रॉब्लम होती है तब भी आपको डॉक्टर से मिलना है। कभी-कभी जैसे कि आपको चिड़चिड़ापन होने लगता है, थोड़ी घबराहट होने लगती है, हाथ पैरों में अगर सुनपन पड़ सुनपन आ रहा है, हाथ पैर बराबर काम नहीं कर रहे, इसको लेने के बाद में आपको ऐसा लगता है कि हाथ पैर में जान नहीं है, या थोड़ी झिनझिनाहट आ रही या फिर सुनपन आ रहा है, तब भी आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए। और अगर आपको भूख कम लग रही है, पसीना ज़्यादा आ रहा, चक्कर आ रहा है, तो इसी कंडीशन में भी अगर ज़्यादा ही प्रॉब्लम्स आपको हो रही है लेने के बाद में, जैसे आपको सिर घूमने लगता है, चक्कर आने लगते हैं, पसीना होने लगता है, तो तुरंत आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए, डॉक्टर को बताना चाहिए। तो हो सकता है कि डॉक्टर या तो आपका डोज कम करे या फिर आपकी मेडिसिन रोक दे, इसके बदले में कोई और मेडिसिन आपको रिकमेंड कर सकते हैं।